Hey guys, welcome back to our channel the wheel of fortune 709 tarot. आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार। हूँ मनीपत में हम ओम साई राम, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हूँ surabhi, आपकी surabhi. आ गई हूँ फिर से आप लोगों के लिए एक और नया pick a card and pick a group reading लेकर। और इस रीडिंग का जो टॉपिक है वो आपने देख लिया होगा थंबनेल में। टॉपिक कुछ इस तरीके से है कि आखिर ये जो जर्नी है आपकी, ये आपसे क्या चाहती है। ओके, मुझे लगा कि आई थिंक आपको ये जानना चाहिए, क्योंकि जो पर्सनल रीडिंग्स के लिए मेरे पास लोग आते हैं वो ये क्वेश्चन हमेशा करते हैं कि आपने बताया दी, आपने बताया मैम कि हम इस जर्नी पर हैं, तो हमें इस जर्नी पर क्या करना है, ये जर्नी हमसे क्या चाहती है। तो आ, जब मैं उनको बताती हूँ और उसका, उसके लिए जो सोल्यूशन बताती हूँ, जो remedies बताती हूँ, उनको करने के बाद काफ़ी ज़्यादा उनको अच्छा फील होता है। तो I thought कि कहीं ना कहीं आप सभी को ये जानने का अधिकार है। हो सकता है आप सभी के मन में ये सवाल अभी तक ना आया हो, तो आज मैं जब ये वीडियो लेकर आई हूँ तो इसके बाद आप इसके बारे में सोचें, और जिनके मन में ये सवाल है तो वो तो ये देख ही सकते हैं, ठीक है। सो यहाँ पर देख सकते हैं आप, मैंने तीन कार्ड्स रखे हैं और यहाँ पर तीन ग्रुप्स भी हैं जो कि आप सीधा टाइम स्टैम्प पर देख सकते हो। ग्रुप्स में है आपके नेम के इनिशियल्स, तो आप अगर ग्रुप्स के अकॉर्डिंग रीडिंग देखना चाहते हो तो आप अपना टाइम स्टैम्प देख सकते हो, वहां पर इनिशियल्स अपने चूज कर सकते हो। एंड uh, अगर आप कार्ड सिलेक्शन में बिलीव करते हो तो यहाँ पर आपके सामने कार्ड्स हैं, तो इंट्यूटिवली आप एक कार्ड यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो और अपनी रीडिंग आप देख सकते हो। इसके बाद भी आपसे कहना चाहूँगी कि ये एक जनरल रीडिंग है, तो सभी के साथ में रेजोनेट हो जाए ऐसा नहीं हो सकता। आ, कुछ लोगों के साथ होगा, कुछ लोगों के साथ नहीं होगा। आ, ऐसा भी हो जाता है कभी हंड्रेड परसेंट आपसे रेजोनेट हो जाता है, कभी फिफ्टी परसेंट रेजोनेट होता है, कभी थर्टी परसेंट होता है। तो जैसा भी रेजोनेट हो आप वैसा ही इसको लें, बाकी का आप जाने दें, वो किसी और के लिए होगा। और चाहे कुछ भी हो आपको ग्रेटिट्यूड फील करना है, ओके। अगर रीडिंग आपसे रेजोनेट होता है तब, नहीं होता है तब भी, क्योंकि अगर हम ग्रेटिट्यूड फील करते हैं तो हम blessings को रिसीव करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। ऑलराइट, अगर आपको इसके बारे में नहीं पता है तो आप law of attraction जरूर पढ़ें, जरूर सीखें, जरूर जानें, वो आपके बहुत काम आएगा, ठीक है। आ, इसके बाद कहना चाहूंगी कि ये एक Timeless reading है, genderless reading है, तो कोई भी देख सकता है और आप लोग कभी भी देख सकते हो। और इस चैनल पर जितने भी रीडिंग्स हैं गाइस सारे टाइमलेस ही हैं, तो आप कभी भी देख सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है, चाहे वो एक महीने पुराना हो या फिर छः महीने पुराना हो या फिर आप लास्ट ईयर का देख रहे हो, वो भी एप्लीकेबल रहेगा आपके लिए। और सबसे इंपॉर्टेंट बात वो ये कि 709 tarot फैमिली जो हमारी है, यहाँ पर धर्म और जाति को लेकर कोई भेदभाव नहीं होता। आप किसी भी धर्म या जाति के हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता, आप रीडिंग्स देख सकते हैं। और अगर आप पेड रीडिंग चाहते हैं तो उसके लिए आप मेरा वेबसाइट विज़िट कर सकते हैं, क्योंकि मुझे मेल्स आ रहे हैं और मैंने मेल्स पर भी बोला है कि अब जो बुकिंग होगी वेबसाइट से ही होगी। और मुझे ये भी कई सारे लोगों ने बोला है कि वेबसाइट हमने चेक किया तो वो आउट ऑफ स्टॉक ही आता है। आउट ऑफ स्टॉक गाइस इसलिए आता है क्योंकि अभी अपॉइंटमेंट नहीं है, तो आप हर संडे को चेक कर सकते हो, जिस दिन अपॉइंटमेंट होंगी आपको मिल जाएंगी। अभी हाल फिलहाल में जो पहले की बुकिंग्स हैं उनको मैं देख रही हूँ और थोड़ा ब्रेक भी लेती हूँ बीच में, तो अभी हो सकता है आउट ऑफ स्टॉक आए, लेकिन आप चेक करते रहिए, आपको डेट मिल जाएगी। और अगर आप फ्री रीडिंग सेशंस देखना चाहते हैं तो आप यूट्यूब पर देख सकते हैं। सैटरडे को मैं आती हूँ रीडिंग करने के लिए, या तो यूट्यूब पर आऊँगी या फिर इंस्टाग्राम पर आऊँगी। तो आप इंस्टाग्राम चाहें तो फॉलो कर सकते हैं या फिर यूट्यूब पर रह सकते हैं। ओके, सो अब हम शुरू करेंगे आज का हमारा ये रीडिंग और देखेंगे क्या कुछ आता है आपके लिए। All the best. Hi guys, तो अगर आपने ये वाला कार्ड सिलेक्ट किया है एंजल ऑफ बैलेंस और ग्रुप नंबर वन को चूज किया है, तो अब मैं आपके लिए कार्ड्स देखने वाली हूँ। Let's see कि आपसे ये जो जर्नी है आपकी क्या चाहती है। ओके, सो यहाँ से शुरू करते हैं। ओके, सन, कोई फिश, ओके, एल्डर। हम्म गाइस आपको कार्ड्स दिख तो रहे हैं ना? मैं अच्छे से इनको सेट कर देती हूँ और ये ये कार्ड भी रहेगा यहाँ पर, और यहाँ से कुछ कार्ड्स निकालूंगी। ओके, ग्रिफ। हम्म। ओके गाइस, तो ये आपके कार्ड्स हैं। आई थिंक आपको अच्छे से दिखाई दे रहे होंगे। मैं फिर भी सेट कर देती हूँ प्रॉपर तरीके से। ऑलराइट, और मैं अब इनको थोड़ा समझती हूँ ताकि मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर सकूँ। Okay, so give me some time. Okay, तो जिन्होंने भी ये वाला पाइल सिलेक्ट किया है, ये वाला कार्ड सिलेक्ट किया है, ये वाला ग्रुप सिलेक्ट किया है, सबसे पहले मैं उनको बताना चाहूँगी कि हो सकता है उनकी राशि हो Aries, Leo, Sagittarius, Libra, Gemini, Aquarius या फिर कैप्रिकॉर्न, वर्गो, टॉरस। ओके, और ज़रूरी नहीं है कि ये सभी के साथ में रेजोनेट हो। जैसे कि मैंने पहले ही आपको बताया, जनरल रीडिंग्स होती हैं तो इसमें कुछ आपसे रेजोनेट होता है, कुछ नहीं होता है। राशियाँ हालांकि इतना मैटर नहीं करती, लेकिन सभी लोग मुझे बोलते हैं कि आप प्लीज़ मेंशन कर दिया करो, तो मैं मेंशन कर रही हूँ। अगर नहीं करती है राशियाँ आपसे रेजोनेट तो कोई बात नहीं, ठीक है। एनर्जी अगर आपसे रेजोनेट करती है, जो मैसेजेस मैं आपको दूंगी वो अगर आपसे रेजोनेट करता है तो ये रीडिंग बिल्कुल आपकी है। सो, यहाँ पर जो एनर्जी निकल कर आ रही है वो ये <laughs> I feel कि आपने लाइफ में बड़े डिसीजंस बहुत कम लिए हैं। जैसे बचपन से लेकर अब तक, स्कूल जाने से लेकर यूनिवर्सिटी तक का जो सफ़र रहा है, आ, कौन से स्कूल में, हालांकि कौन से स्कूल में जाना है वो तो हम डिसाइड नहीं कर सकते, हम बहुत छोटे होते हैं, लेकिन आ, उस वक्त से हर एक फैसला आपके साथ के लोगों ने करा है, भले ही वो आपसे बड़े हों या फिर आपके बराबर के, लेकिन कहीं ना कहीं फैसले उन्हीं के रहे हैं। या फिर आपने जो भी फैसला लिया वो सभी से विचार विमर्श करने के बाद लिया, ठीक है। जैसे आप कॉलेज गए, कॉलेज में कौन सा सब्जेक्ट लेना है, यूनिवर्सिटी कौन सी यूनिवर्सिटी में जाना है, आ, किस फील्ड में जाना है, ठीक है, मुझे कपड़े भी कैसे डालने हैं अगर मैं इस जगह जा रही हूँ या उस जगह जा रही हूँ, ठीक है, या यहाँ जा रहा हूँ वहाँ जा रहा हूँ। ये genderless reading है गाइस, ठीक है। मैं ऐसे बोल रही हूँ क्योंकि मुझे थोड़ा इजी रहता है ऐसे बोलने में। आप अगर फीमेल नहीं है तो आप वैसे समझ सकते हो, ठीक है। सो, किस तरीके का ड्रेस मुझे डालना है, मुझे शूज़ कौन से डालने हैं, क्या ये बैग उसके साथ सही रहेगा जो मैंने पहन रखा है, ठीक है। मुझे अगर आपको कोई फ्रेंड मिलता है तो क्या मुझे इससे बात करनी चाहिए, ठीक है। कोई कोई भी बात हो, जैसे आपने कभी अकेले कोई फैसला नहीं किया और लाइफ को ना बड़े हल्के में लिया हमेशा, ओके, किसी भी जिम्मेदारी से परे कोई भी बड़े-बड़े काम, या जैसे आपके सामने अगर कोई बहुत सीरियस होता हो, होगा तो शायद आपको हंसी आ जाती होगी। कुछ लोगों के साथ ऐसा होता है, अगर आपके सामने कोई रो दे तो आपको हंसी आती है। <laughs> ठीक है, कोई सीरियस टॉपिक लेकर आपके सामने आए तो आप उसको कुछ बताने की बजाय आप हंसने लग जाते हो, है ना। जैसे बच्चों की लाइफ होती है, कुछ वैसी ही लाइफ आपने हमेशा जी, लेकिन जो जर्नी आपको मिली है वो ऐसी मिली है जो आपके नेचर के बिल्कुल अपोजिट है। यानी कि कभी फैसला नहीं लेना, लाइफ को बड़े हल्के से लेना, और जर्नी ऐसी है जहां पर आपको किसी ऐसे मोड़ पर खड़ा कर दिया गया है, या फिर तो ये पहली बार है या फिर ये कई बार ऐसा हो चुका है जहां पर आपको डिसीजंस लेने पड़ते हैं। आपसे कह दिया जाता है कि आपको क्या करना है वो आपको ही सोचना है। परिस्थितियां कुछ ऐसी बनती हैं जहां पर आप किसी का साथ लेना भी चाहें, किसी से डिस्कस भी करना चाहें तो वो बेकार ही जाएगा। या तो आप कर नहीं सकते किसी वजह से, और अगर करते भी हैं तो सामने वाले आपसे कह देते हैं कि भाई अपने हिसाब से सोच लो तुम्हें क्या करना है। ओके, कुछ इस तरीके की परिस्थितियां बनती हैं और फिर आपको ये लगता है कि ये जो मैं फैसला लूंगी कहीं इसकी वजह से मेरा लॉस तो नहीं हो जाएगा। ऑलराइट, ये डर रहता है कहीं ना कहीं, क्योंकि मैं कभी इस राह पर गई ही नहीं, चली ही नहीं। जैसे सपोज कोई भी ऐसा पद आपको देने की बात की जा रही हो, जैसे आप कोई जॉब करते हैं या कोई बिजनेस करते हैं और आपसे कहा जा रहा हो भाई ये पद आपको दिया जाएगा, तो आप हमें बताइए आपको लेना है या फिर नहीं, ठीक है। तो पद ऐसा है जिसमें आपको पता है कि अबंडेंस आनी है, ये अबंडेंस, ये एक शुरुआत है अबंडेंस की तरफ, बट इसको संभालना पता नहीं पॉसिबल हो पाएगा या फिर नहीं। आप चाहे ये कुछ भी हो, जैसे कि अगर आप सिंगल हैं और आपको शादी करनी है, ठीक है, तो पूरा ही सब कुछ चेंज ही हो जाना है। वैसे अगर आप जॉब कहीं करते हैं और आपको कोई नया पोस्ट दिया जा रहा है, ठीक है, सब कुछ चेंज होना है, आपको पता है कि एक नई शुरुआत होगी, कुछ नया होगा, लेकिन इस तरफ जाना नहीं जाना, इसको लेकर आप कंफ्यूज रहते हैं। आपको क्लैरिटी चाहिए होती है, ठीक है, और वो क्लैरिटी कहाँ से मिले? आ, ऐसी कंडीशन में ऐसा हो जाता है कि कोई आपको सलाह भी नहीं दे पाता। अब जैसे अगर आप कोई प्रोफेसर प्रोफेसर हो, आप टीचर हो और आपसे कहा गया कि भाई आपको प्रिंसिपल की पोस्ट दी जाएगी, तो सामने वाला आपसे ये भी नहीं कह सकता कि ऐसा है भाई तू संभाल नहीं सकता, तू रहने दे, है ना, क्योंकि ये वो चीज़ हो जाएगी ना कि आप ग्रो नहीं करने दे रहे। आपके जो अपने हैं वो भी आपसे ये नहीं कहेंगे कि अरे भाई ऐसा है संभाल नहीं सकता, छोड़ छोड़ छोड़, है ना। और अगर वो आपसे ये कहते हैं कि भाई आगे बढ़ो और इस पोस्ट को ले लो, तो उनको ये फील हो रहा है कि अभी जब ये ऐसे डर रही है तो ये आगे चलकर क्या करेगी या क्या करेगा। ओके, तो ऐसी सिचुएशन बनती है जहां पर आपसे कह दिया जाता है कि भाई आप ही सोच लो आपको क्या करना है, हम नहीं बता सकते कुछ। और ऐसी स्थिति में आप इतने बुरे फंसते हैं कि आप कहीं ना कहीं डिप्रेशन में जाने लग जाते हैं कि मैं करूं तो करूं क्या।
ओके, तो इस तरीके की जर्नी अगर आपकी है तो यानी कि फिर ये रीडिंग आपकी है। और आगे जो मैं आपको मैसेज दूंगी कि ये जर्नी आपसे चाहती क्या है या यूनिवर्स आपसे चा, क्या चाहती है, तो वो आपके लिए है मैसेज, ठीक है। सो यहाँ पर यूनिवर्स की तरफ से आपके लिए मैसेज सिर्फ इतना है कि अगर आपको अबंडेंस चाहिए, क्योंकि आप अबंडेंस की मांग करते हो, यहाँ पर सन का कार्ड है, ऑलराइट, तो यहाँ पर ये कार्ड दिखाता है कि कहीं ना कहीं आप पॉजिटिव रहते हो, आप मैनिफेस्टेशन करते हो, आप मांग करते हो अबंडेंस की यूनिवर्स से या जिनको भी आप मानते हो उनसे। अगर आप चाहते हो कि आपको अबंडेंस मिले तो आपको जो अभी तक नियम बने हैं ना आपके लिए, या जिस तरीके के जिस तरीके का परसेप्शन आपका रहा है चीज़ों को लेकर, ठीक है, जैसे अगर आपके मन में ये चीज़ है कि फैसले तो चार लोगों से मिलकर ही लिया जाता है डिस्कस करने के बाद, या पेरेंट्स ही करते हैं, तो ये जो एक पैटर्न बन गया है ना, इसको आपको तोड़ना पड़ेगा और आगे बढ़ना पड़ेगा। और इसकी शुरुआत आपको ऐसे नहीं करना है कि कुछ बहुत बड़ा करके कोई बहुत बड़ा डिसीजन निर्णय लेकर आप आगे बढ़ें, कोई बड़ा डिसीजन करें, नहीं, आप छोटा भी कर सकते हो, छोटे छोटे काम करना शुरू करो। जैसे अगर बाहर जाते हो तो बिन पूछे आपने अपने खुद के हिसाब से कोई ड्रेस डाला, ठीक है, आपने खुद के हिसाब से कोई बैग लिया, किससे फ्रेंडशिप करनी है वो आपने खुद सोचा, ना कि चार लोगों से बैठकर बात करी, इसे बात करनी चाहिए या फिर नहीं, या मैं बात करूँ तो मैं क्या बात करूँ, ठीक है। ऐसा भी हो सकता है कि अगर आप किसी को पसंद करते हैं, ये भी होता है कुछ लोगों के साथ, अगर आप किसी को पसंद करते हैं तो आपको उससे क्या बात करनी है आप अपने फ्रेंड से पूछ रहे हो, ए ए तू बता दे, उसने मुझे ऐसे बोला तो मैं इसको क्या मैसेज करूं, तू बता दे मुझे। तो इस तरीके <laughs> एग्जाम्पल दे रही हूँ, तो इस तरीके की अगर आपकी आदत है ना तो इससे आप धीरे धीरे करके बाहर निकलो और उसके बाद ही आप आगे बढ़ पाओगे। और इस दौरान ऐसा भी होगा कि आपका लॉस हो, बट आपको क्या फील करना है कि ये आपके लिए ज़रूरी था। अगर ये लॉस नहीं होता तो आप समझ नहीं पाते कि आपके लिए सही क्या है, गलत क्या है और आपको कैसे फैसला लेना है और क्या करना है आगे फॉर योर ग्रोथ। ओके, क्योंकि कहीं ना कहीं यूनिवर्स आपको ये देना चाहती है। Let me show you, see, okay, so abundance है आपकी किस्मत में, और अगर आप अपनी लाइफ में किसी को चाहते हो तो यहाँ पर लवर्स का कार्ड है, यानी कि एक ऐसा soulmate जिसको आप हमेशा मैनिफेस्ट करते हो, तो जो soulmate आपको मिलेगा वो कहीं ना कहीं आपको इस तरीके से चाहेगा, एक ऐसे, एक ऐसा पर्सन जो इंडिपेंडेंट हो, ठीक है। तो अगर आप ऐसा कोई soulmate मैनिफेस्ट कर रहे हो तो उसके अनुसार ये यूनिवर्स आपको बनाना चाहती है कि जब वो आपको वो soulmate लाकर दे तो ऐसा ना हो कि ये कनेक्शन आगे बढ़ ही ना पाए, क्योंकि जो soulmate आप चाहते हो वो एक ऐसी लड़की या लड़के को चाहता है या चाहती है, ठीक है।
जो इतना कॉन्फिडेंट हो, जो फैसले खुद ले सके और जिसको बिल्कुल भी डर ना लगे। आपके सामने ये जो बार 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 ये चीज़ें आती हैं ना फैसला लेने वाली कि भाई अब चलो बताओ क्या करोगे, ये इसीलिए होता है। और आप जितनी जल्दी इसको समझ लोगे उतनी ही जल्दी इस टफ एनर्जी से निकल जाओगे। ऑलराइट, सो ये थी आपकी रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो। आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक करें, रेजोनेट करी हो तो मुझे बताना ना भूलें, चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much for watching the video. Take care, love you all, bye bye. Hey guys, तो अगर आपने ये वाला कार्ड सिलेक्ट किया है और ग्रुप नंबर टू आपने सिलेक्ट किया है तो अब आपके लिए मैं रीडिंग करने वाली हूँ, देखने वाली हूँ कि आपसे ये जो जर्नी है आपकी क्या चाहती है, ठीक है। सो ये कार्ड मैं यहाँ पर रख रही हूँ और एक एक करके सारे कार्ड्स मैं पहले निकालूंगी, आ, उसके बाद मैं आपको एक्सप्लेन करूँगी कि यहाँ पर आपके लिए मैसेज क्या है। ओके, तो आपको इतना सा ना धैर्य रखना पड़ेगा। <laughs> आप लोग बहुत नर्वस होते हो, है ना? ओके, एनर्जी Oracle कार्ड से देखूंगी। Appreciation, take time out, okay, be brave and honest, और स्ट्रेंथ आपने चूज भी किया है। ओके, यहाँ से देख लेते हैं क्या है हमारे व्यूअर्स के लिए। ये देखते हैं Angels क्या बताना चाहते हैं आप लोगों को। और ये कार्ड यहाँ से आ गया, सर्विस। हम्म, ओके, और देख लेते हैं भाई यहाँ से क्या है और फिर मैं आपको एक्सप्लेन करूँगी।
Judgement, Knight of Swords, Two Wands. <laughs> या तो कुछ चाहिए तो तुरंत चाहिए, और अगर तुरंत नहीं मिलता है तो फिर हमें नहीं चाहिए। हो सकता है ये वाली आदत आपकी बचपन में भी रही हो। आप अपने पेरेंट्स से कहते हो कि भाई हमें लाके दो तो अभी लाके दो, वरना रहने दो, फिर हमें नहीं चाहिए। ये वाला हाल। <laughs> ओके, तो ये आपके कार्ड्स हैं, आपको दिख रहे होंगे, और अब मैं इनको थोड़ा और अच्छे से समझ कर फिर आपको समझाती हूँ। Okay, so give me some time. Okay guys, तो I hope कि आपको कार्ड्स दिख रहे होंगे। और रीडिंग की शुरुआत करने से पहले सबसे पहले मैं आपसे शेयर करना चाहूँगी राशियों के बारे में। यहाँ पर जो कार्ड्स हैं उनसे कौन सी राशियाँ निकल कर आ रही हैं। सो I feel कि जिन लोगों ने ये वाला कार्ड, ये वाला ग्रुप सिलेक्ट किया है, या तो वो एयर साइन के हो सकते हैं, लिब्रा, जेमिनी, एक्वेरियस, या फिर फायर साइन हो सकते हैं, एरीज, लियो, सेजिटेरियस, या फिर स्कॉर्पियन एनर्जी भी है यहाँ पर, तो वाटर साइन हो सकते हो आप लोग। अगर आपसे ये राशियाँ रेजोनेट करती हैं बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं करती हैं तब भी कोई बात नहीं। आपसे अगर ये रीडिंग रेजोनेट करती है, ये एनर्जी रेजोनेट करती है, तो ये रीडिंग बेशक आपकी है और जो guidance होगा वो भी आपके लिए ही होगा। यहाँ पर कई सारे लोग मुझे बोलते हैं कि आप राशियाँ मेंशन कर दिया कीजिए, इसलिए मैं मेंशन करती हूँ। वैसे इतना कोई ज़रूरी नहीं है राशियों के बारे में जानना, क्योंकि बर्थ चार्ट हमारा बहुत लंबा होता है और हम कितना भी राशियाँ बता दें लेकिन ज़रूरी नहीं होता कि उनके एलिमेंट्स आपसे मैच करी जाएं या एनर्जी आपसे मैच करी जाए। सो अगर करता है, ये राशियाँ करती हैं रेजोनेट तो बहुत अच्छी बात है, नहीं करती हैं तो कोई बात नहीं। सो अब हम बात कर लेते हैं कार्ड्स की एनर्जी के बारे में और क्या कुछ आपके लिए मैसेजेस हैं उसके बारे में। जिन्होंने भी ये वाला कार्ड सिलेक्ट किया है एंजल ऑफ स्ट्रेंथ, बेशक आपने ये कार्ड इसीलिए सिलेक्ट किया है क्योंकि आप बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंट हो। <laughs> और मुझे बड़ा अच्छा लगा ये रीडिंग देखकर, ये सारे कार्ड्स जो हैं मेरे सामने उनको समझ कर, मैसेजेस लेकर। I think uh, ये फर्स्ट टाइम है जब इस तरीके का पाइल आया है, इस तरीके का स्प्रेड आया है, जहाँ पर मैं देख पा रही हूँ कि आप खुद को कंप्लीट महसूस करते हो, होलनेस की एनर्जी, जहाँ पर आपको लगता है that you have everything, चाहे सब कुछ हो या ना हो, जो आप विश करते हो, चाहे वो अभी तक आपको मिला ना हो, लेकिन फिर भी खुद में कंप्लीट महसूस करना, खुद में कॉन्फिडेंट महसूस कर पाना बड़ा मुश्किल हो जाता है लोगों के लिए। आप तो हालांकि बेशक मुझे टैलेंटेड दिखाई देते हैं, मल्टी टैलेंटेड हैं, मल्टीटास्किंग हैं, इंटेलिजेंट हैं, वाइज हैं, बहुत कुछ आपको गॉड की तरफ से ही मिला है। जैसे हो सकता है कि आपकी इंट्यूशन बहुत प्यारी हो, बहुत ही अच्छी इंट्यूशन हो, या फिर आप साइकिक हैं, या फिर कुछ ऐसा है आपके साथ जैसे आपने कुछ बोल दिया तो वो हो गया, ओके, कुछ भी ऐसा हो सकता है। तो ऊपर वाले की तरफ से आपको गिफ्ट्स मिले हुए हैं, कुछ तो कॉन्फिडेंस आपको इससे आ गया और बाकी का आपने खुद बनाया है। जैसे कि एजुकेशन आपकी, ओके, आ, हो सकता है आप पीएचडी कर रहे हो या फिर करने का सोच रहे हैं, या फिर जो भी आपने अपनी लाइफ में कुछ ना कुछ आप अचीव ही करते रहे। जैसे कि आप कभी फ्री नहीं बैठे, लाइक स्कूल टाइम में भी आपके साथ ऐसा होता होगा कि जब स्कूल की छुट्टियां हुई तो आपने कुछ सीखना शुरू कर दिया, कुछ भी, कभी भी आपने टाइम वेस्ट नहीं किया। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ें जो हैं, छोटी-छोटी चीज़ें हैं, लेकिन ये हमारे अंदर कॉन्फिडेंस लेकर आती हैं। यही मैं सभी को कहती हूँ कि आप किसी के बारे में सोचकर रोने से बेहतर है कि अपने टाइम को कुछ अच्छी चीज़ों में लगा लो, ओके। अगर कुछ नहीं करना है तो घर का काम ही कर लो। उससे जब आप वो घर का काम करते हो ना, छोटे-छोटे काम करते हो ना, जैसे कभी घर वालों के लिए खाना बना दिया, कभी घर की सफाई कर दी, है ना, पौधों में पानी दे दिया, तो आपको ये फील होता है कि हाँ मैंने आज कुछ किया, मैंने आज कुछ बड़ा किया। वो छोटे से काम में ही ना आपको संतुष्टि मिलती है। तो आपके, ये तो हालांकि सभी के लिए मैसेजेस हैं, बट आपको देखकर तो मुझे लगता है कि आपने कभी भी थोड़ा सा भी टाइम वेस्ट नहीं किया और आपको अच्छे से पता है कि आप क्या हो। ये सबसे बड़ी बात है, सेल्फ रियलाइजेशन। जो मैं सभी से कहती हूँ कि आप लोग मेडिटेशन करें, जानें कि आप क्या हैं, आपको क्या पसंद है, क्या नहीं, आप क्या हो, आपको पहले वो तो पता होना चाहिए। आप दूसरों को जानने की कोशिश करते हो, वो मेरे लिए क्या फील कर रही है, वो मेरे लिए क्या फील कर रहा है। कभी आपने सोचा है कि आप क्या हो, आप खुद के लिए क्या फील कर रहे हो? सबसे पहले तो खुद के बारे में जानना होता है। तो वो कहीं ना कहीं आपका बड़ा अच्छा रहा है, आपने खुद को समझा है, आप खुद को वैल्यू भी करते हो और कहीं ना कहीं I feel कि आपको ये भी पता है कि लाइफ में आपको क्या करना है। आप फिर भी ये रीडिंग देख रहे हैं तो ये रीडिंग देखने की वजह कुछ और ही है, जो कि मैं बताऊंगी कि क्या है। आप बताइएगा मुझे कि आपसे रेजोनेट हुआ या फिर नहीं। सो, आपको अच्छे से पता है कि लाइफ में आपको क्या करना है, बड़े एक्टिव रहते हैं वो सब कुछ करने के लिए। I feel कि आपकी जो लाइफ जर्नी है या जो आपका लाइफ पर्पस है, उसने वो लाइफ पर्पस कहीं ना कहीं लोगों की सर्विस करने से जुड़ा हुआ है, लोगों को हील करना, लोगों की हेल्प करना। अगर आप एक डॉक्टर हैं तो, अगर आप डॉक्टर नहीं हैं, किसी और फील्ड में हैं तो भी आप किसी ना किसी तरीके से लोगों की हेल्प करना चाहते हैं, उनको हील करना चाहते हैं। जो अवेकनिंग आपकी हुई है वो आप चाहते हैं लोगों से, उनके लिए एक्सपेक्ट करते हैं कि उनको भी पता चले कि उनको क्या करना है लाइफ में। आप सिर्फ अपने बारे में नहीं सोचते, जो चीज़ें आपको मिली हैं वो कहीं ना कहीं आपने सभी के लिए संभाल कर रखी है। जो टैलेंट आपको मिला है, जो गिफ्ट्स आपको मिले मिले हैं, उनसे आप कहीं ना कहीं सभी की हेल्प करना चाहते हो। ऐसा नहीं कि सिर्फ खुद की हेल्प करना चाहते हो। जैसे अगर आपकी इंट्यूशन अच्छी है तो आप खुद को ही फ़ायदा देना चाहते हो। I feel कि आप दुनिया का, देश का भला करना चाहते हो। कहीं ना कहीं ये वाली एनर्जी, ये वाली वाइब्स मुझे आ रही हैं। आप चाहते हो, आप ना एक तरीके से अनकंडीशनल लव करते हो पूरे देश से, और ये बड़ा मुश्किल हो जाता है। अनकंडीशनल लव अपने पार्टनर से तक नहीं कर पाते हैं लोग, और आप सभी से कर रहे हो। इक्वली सभी को प्यार करते हो, इक्वली सभी के लिए कुछ बड़ा, कुछ अच्छा करना चाहते हो, और जो आपके लिए है उसके लिए ग्रेटफुल, इतना ज़्यादा ग्रेटफुल फील करते हो, ग्रेटिट्यूड शो करते हो universe को कि ना चाहते हुए भी अगर कोई काम, अगर अगर कुछ ऐसा है जिसको मिलने में देरी होने वाली है तो वो जल्दी मिल जाता है। ये है, लकी हैं आप इस मामले में। हम्म बट आपके साथ में इशू क्या है, प्रॉब्लम क्या है, आप क्यों ये रीडिंग देख रहे हो? वो इसलिए क्योंकि काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हैं आप, और जो भी आप करना चाहते हो आपको पता है कि आपको क्या करना है और आप उसके लिए तैयार हो, बट आपको मौके नहीं मिलते <laughs> या फिर मौके मिलते हैं तो अधूरे रह जाते हैं। तो आपको ये लगता है कि क्या आप सही जर्नी में हो, हालांकि कॉन्फिडेंट हो कि मेरी यही जर्नी है, मुझे यही करना है, लेकिन जब आपको मौके नहीं मिलते ना, या मौके मिलते हैं तो अधूरे मिलते हैं, तो आपको लगता है कि क्यों, क्या रीज़न है, क्यों मेरे साथ ऐसा हो रहा है। अगर मुझे बोला गया है कि मुझे एक हीलर बनना है और मैं हीलर बनना चाहती हूँ या बनना चाहता हूँ, अगर मुझे बोला गया है कि मुझे सर्विस करनी है लोगों की तो मैं करना चाहती हूँ, मैं करना चाहता हूँ, फिर मुझे मौके क्यों नहीं मिल पाते, या फिर मौके मिलते हैं तो अधूरे क्यों रह जाते हैं, मुझे ये समझ नहीं आता। ये सवाल रहता है आपके मन में, राइट? आपको ये लगता है कि जिस काम के लिए universe चाहती है, जिस काम के लिए universe ने आपको यहाँ भेजा है और वो चाहती है कि आप उसको पूरा करो, आप उसको पूरा करने के लिए तैयार हो, आप, आप खुद को तैयार कर रहे हो। लाइफ में जो भी उतार चढ़ाव आए उनको पीछे छोड़कर कहीं ना कहीं काफ़ी आगे निकल आए हो। जो चीज़ें, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनको आपने मैनिफेस्ट किया, आपको नहीं मिली उस तरीके से जिस तरीके से आप चाहते थे, उसके बाद भी आप उसको ब्लेसिंग ही समझते हो कि it's okay, अगर नहीं मिला तो मेरे अच्छे के लिए या सभी के अच्छे के लिए, खुश रहते हो, खुद को तैयार कर रहे हो, फिर ऐसा क्यों हो रहा है, राइट? हम्म और इसका जवाब ये है गाइस कि समटाइम्स ना, जैसे कि यहाँ पर ये वाला कार्ड है ब्राउन बियर का, तो ये कार्ड बताता है कि समटाइम्स ना आपको वेट करने की ज़रूरत होती है। बेशक आपको तैयार किया गया है, बेशक आपने खुद को तैयार किया है, universe ने आपको हेल्प किया है आ, खुद को इस तरीके का बनाने के लिए, ओके, इस लायक बनाने के लिए कि आप दूसरों के लिए कुछ करो, कुछ बेहतर, और आप काफ़ी बहादुर हो, वो भी मुझे दिख रहा है। बट मौका मिलना, समय मिलना, ये कहीं ना कहीं universe अपने हिसाब से करती है। सो, आपको बोला गया है कि समटाइम्स नो एक्शन ना एक एक्शन है, यानी कि कुछ ना करना आपके लिए बेहतर है। शांत रहें, मेडिटेशन करें, जो भी आप कर रहे थे वो करें, लेकिन इस बारे में ना सोचें कि कब मुझे चांस मिलेगा, कहाँ चांस मिलेगा, कैसा मिलेगा। ओके, अगर आप इतने एक्टिव हो, आपको ये सब कुछ आता है, तो इसका ये मतलब नहीं है कि आपको तुरंत ये काम कर ही देना है जिसके लिए आप तैयार हो रहे हो, ठीक है। वो सही जगह सही समय आपको बताया जाएगा, तब तक आपको क्या करना है, रेस्ट करना है। क्योंकि इतना ज़्यादा अगर आप परेशान रहोगे कि कब मौका मिलेगा, कब मौका मिलेगा, तो जब मौका मिलेगा ना उस वक्त ये जो एनर्जी आपकी है ये कहीं ना कहीं गुम हो जाएगी। तो आपसे कहा जा रहा है कि सिर्फ आपको तैयारी करनी है एक योद्धा की तरह, और जैसे ही जब आपको समय और जगह मिलेगी ना, वहाँ पर आपको अपनी बहादुरी दिखानी है, यानी कि वहाँ पर जो भी आप करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। ओके, <laughs> चाहे जगह कोई भी हो, चाहे लोग कोई भी हो, साथ ही साथ जो आपने सोच कर रखा है, ज़रूरी नहीं कि बिल्कुल वैसा ही जगह वैसा ही टाइम आपको मिले, बट जो भी मिलता है आपको उस वक्त एक्टिव रहना है। ओके, और अपनी एनर्जी को संभाल कर रखना है। बहुत ज़्यादा अगर आप ये सोच विचार में रहोगे कि मैं क्या करूँ, क्या करूँ, कब करूँ, कैसे करूँ, मैंने इसलिए इना वर्क किया था, मैंने इसलिए खुद को इस तरीके से बनाया था, तो इससे आपकी एनर्जी वेस्ट होगी। तो आपको जहाँ पर धैर्य रखने की ज़रूरत है वहाँ पर धैर्य रखिए, और जहाँ पर एक्शन लेने की ज़रूरत है वहाँ एक्शन लीजिए। <laughs> ये मैसेज है आपके लिए, और कहीं ना कहीं ये जो जर्नी है आपसे यही चाहती है, mother universe भी आपसे यही चाहती है कि अपनी एबिलिटी को खुद में संभाल कर रखो, और जब ज़रूरत होगी तब उसका यूज़ किया जाएगा। सो, ये थी आपकी रीडिंग। I hope कि आपको पसंद आई हो। आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक करें, रेजोनेट करी हो तो मुझे बताना ना भूलें, चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much for watching the video. Take care, love you all, bye bye. Hi guys, तो अगर आपने ये वाला कार्ड सिलेक्ट किया है angel of love and group number three आपने चूज किया है, तो let's see कि जो जर्नी है आपकी ये आपसे क्या चाहती है। सो, यहाँ पर मैं सारे कार्ड्स निकालूंगी एक एक करके, तब तक आपको वेट करना पड़ेगा। ओके, एंड uh, अगर आप कार्ड शफलिंग नहीं देखना चाहते हैं तो आप स्किप कर सकते हैं बेशक।
Loyal heart, okay. Next for you हम एनर्जी ओरेकल कार्ड से देखेंगे। Let's see कि क्या कार्ड निकल कर आता है। mother universe, patience. Okay, हमारे व्यूअर्स को बताइए भाई जो वो जानने आए हैं। लिजर्ड, ओके। काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हैं आप लोग, बहुत ही ज़्यादा। ओके, पीस कीपर, इसीलिए आपने एंजल ऑफ लव को चूज़ किया है। लविंग, काइंड, जनरस। <laughs> यहाँ से भी कार्ड देख लेते हैं और कुछ कार्ड्स मैं और देखूंगी। उसके बाद गिल्ट, आपके लिए दो कार्ड्स आए हैं तो मैं दोनों ले रही हूँ, वैसे सभी में एक ही आया है। गिल्ट है और यहाँ पर है ग्रेटिट्यूड, जी एंड जी, तो हो सकता है आपका नाम भी जी से ही शुरू होता हो, पॉसिबिलिटीज हैं। Two of Pentacles, Six of Pentacles, Hanged Man, okay, and यहाँ पर है सेवन ऑफ सोर्ड्स। ये मैंने क्यों दिखाया ये आपको बाद में बताऊंगी, तो पहले मैं इन कार्ड्स को समझ लेती हूँ और फिर आपसे बात करती हूँ, इनको सेट कर देती हूँ। आई थिंक आपको दिख रहे होंगे कार्ड्स अच्छे से। यस, ओके, तो just give me some time. Okay, तो जिन्होंने भी ये वाला कार्ड सेलेक्ट किया है एंड, uh, थर्ड ग्रुप सेलेक्ट किया है, सबसे पहले उनकी राशियों की बात करूंगी। राशियों की अगर बात करूं तो यहाँ पर मुझे अर्थ साइन आप दिखाई देते हैं, Capricorn, Virgo, Taurus, Scorpion energy भी है यहाँ पर, एंड, uh, ऑफ कोर्स आप एयर साइन भी दिखाई देते हो, हालांकि कार्ड नहीं है यहाँ पर, ऐसा मतलब है बॉटम ऑफ द डेक, लेकिन फिर भी काफ़ी सारे कार्ड्स नहीं हैं, राइट। बट राशियाँ जानना इतना इम्पॉर्टेंट भी नहीं है। अगर ये आपसे रेजोनेट नहीं करता है तो कोई बात नहीं, एनर्जी आपसे रेजोनेट करती है तो रीडिंग आपकी है। अगर राशियाँ भी रेजोनेट करती हैं तो बहुत अच्छी बात है। ओके, सो, uh, जिन्होंने भी ये वाला पाइल सिलेक्ट किया है उनके साथ में, जैसे कि मैंने कहा ही कि आप लोग बहुत ज़्यादा इमोशनल हो, दिखता है यहाँ पर। और इमोशनल आप हर उस व्यक्ति से, हर उस चीज़ से, हर उस सपने से हो, सपने के लिए हो जो आप देखते हो या जिनसे आप जुड़े हो, ठीक है, जिससे भी आप जुड़ते हो, चाहे पल दो पल के लिए ही आप क्यों ना किसी से मिलो, उसके लिए भी आपके दिल में ना प्यार ही होता है। आप कभी किसी को आ, शक की निगाह से नहीं देखते, आप कभी किसी को ऐसे नहीं देखते कि ये बुरा होगा। जैसे कुछ लोगों की आदत होती है पहली नज़र में वो सामने वाले पर शक करते हैं, मतलब ये हुआ है तो ये गलत ही हुआ होगा, किसी ने ये किया है तो कुछ गलत ही सोच कर किया होगा, ठीक है। अगर हम उनकी हेल्प भी करें तो वो सोचते हैं कि कुछ तो फायदा होगा तभी हेल्प करी है। कुछ लोगों का नेचर ऐसा होता है। आपका नेचर कैसा है कि अगर कोई आपके सामने बुरा व्यक्ति भी आए तो आप उसके लिए अच्छा ही सोचोगे, आप बुरा देख ही नहीं पाते, बुरा सोच ही नहीं पाते, ठीक है, आपका नेचर ऐसा है। और दो चार बातें उससे करी और उससे लगाव हो गया, पता चला मंदिर में बैठे हैं या मस्जिद में बैठे हैं, गुरुद्वारे में बैठे हैं, खुद के लिए दुआएं बाद में मांग रहे हैं, उसके लिए पहले मांग रहे हैं कि भाई उसका भला हो जाए, उसका अच्छा हो जाए, ठीक है, वो उसने मुझे ऐसे बोला था, उसके घर में ऐसी प्रॉब्लम्स थी, तो वाहेगुरु सब कुछ अच्छा करना इसके जीवन में, ठीक है, बाबा सब कुछ अच्छा करना, ये आपकी हो सकता है आदत हो। ऑलराइट। वैसे ही अगर आपके सपनों की बात करें, जो भी आपके सपने हैं उनसे भी आपको ऐसा ही लगाव है। आप अपने सपनों को अपने बच्चों के जैसा समझ लेते हैं, ठीक है, जैसे माँ अपने बच्चों को लेकर फील करती है, या जैसे हम जब छोटे थे तो अपने गुड्डे गुड़ियों के साथ एक अटैचमेंट सा था हमें, खिलौनों के साथ, तो वो अटैचमेंट आपको आपके सपनों से हो जाता है। और कहीं ना कहीं उनके लिए आप इतने इमोशनल होते हो कि अगर कहीं से भी आपको ये लगे कि वो पूरे नहीं हो सकते या आप पूरा कर नहीं पाओगे, तो आपको उतनी ही पीड़ा होती है जितने कि अपनों से बिछड़ने की, ठीक है। कुछ इस तरीके की एनर्जी है आपकी, क्योंकि आपको ये लगता है कि जीवन में मुझे बहुत कुछ नहीं चाहिए, मैंने ना किसी से कभी मांगा, ना ही मैंने कभी इच्छा रखी, कुछ एक आध मेरे छोटे से सपने हैं, अगर वो भी मेरे पूरे नहीं हो सकते तो सीधी सी बातें हर्ट होगा, वो चीज़ आपको लगती है, बुरा लगता है।
इसके चलते, इस नेचर के चलते आपके साथ ऐसा हो जाता है कि कहीं ना कहीं आपके कुछ सपने या फिर आपका कोई एक सपना ऐसा है जो कि उन लोगों की सोच से बिल्कुल अलग है जिनसे आपको लगाव है। जैसे आपके घर वालों की अगर मैं बात करूं या फिर आपके फ्रेंड्स की बात करूं, कहीं ना कहीं जो आपके सपने हैं वो उनकी सोच से बिल्कुल अलग है। जो आप करना चाहते हो, लाइक like, अगर आप इंजीनियर बनना चाहते हो तो आपके घर वाले चाहते हैं कि आप डॉक्टर बनो। अगर आप डॉक्टर बनना चाहते हो तो हो सकता है वो चाहते हो कि आप टीचर बनो, ठीक है, या फिर वो चाहते हैं टीचर बनो तो आप ड्रेस डिजाइनर बनना चाहते हो। कुछ भी, कोई भी आपका ऐसा सपना है जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है लेकिन आपके घर वाले उसके लिए रजामंदी नहीं दे रहे हैं, या फिर आपको लग रहा है कि आपके फ्रेंड्स आपको नहीं समझ रहे हैं, नहीं सुन रहे हैं। ऐसी स्थिति में समटाइम्स जब आप बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो जाते हो तो शायद आप कुछ ऐसा बोल देते हो कि फाइनली मुझे वही करना है जो मुझे अच्छा लग रहा है, मैं ये नहीं कर पाऊंगी या नहीं कर पाऊंगा। ये कहने के बाद देन आपको ऐसा फील होता है कि आपने कोई अपराध कर दिया। <laughs> ठीक है, इस तरीके की भावना आपके अंदर आ जाती है। पहले तो आप अटके रहते हो, आप उनका वेट करते रहते हो कि आज वो मानेंगे, आज वो मानेंगे, मुझे छिपकर कोई काम नहीं करना। अगर छिपकर आपने कोई काम किया भी तो उसका गिल्ट आपको फील होता है, तो आप उनके मानने का वेट करते रहते हो कि कभी तो ये समझे, कभी तो ये समझे। और जब आपको लगता है कि वो नहीं समझ रहे, जब लोग आपको नहीं समझ रहे, तो फाइनली आप ये बोलते हो कि देखो मुझे ये करना है। तो ये जो बात बोलते हो, फाइट भी नहीं करते हो, सीधा बात करते हो। तो ये जो आप बात करते हो ना, उतने में ही आपको ये फील होने लग जाता है कि आपने बहुत बड़ा गुनाह कर दिया, ऐसे कह दिया, ठीक है। क्योंकि कहीं ना कहीं आपके मन में एक चीज़ बनी रहती है, मेरे पेरेंट्स ने मुझे पाला, मुझे बड़ा किया, पढ़ाया, तो अब फाइनली अगर मैं अपने ड्रीम्स को फॉलो करती हूँ, फॉलो करता हूँ, तो ये गलत है। जबकि ऐसा नहीं होता। आपके पेरेंट्स आपके पेरेंट्स हैं, आपके मालिक नहीं हैं। अगर उन्होंने आपको पाल पोस कर बड़ा किया है, आपको पढ़ाया है, लिखाया है, तो उन्होंने अपने बच्चों के लिए किया है। आप कोई उनके सर्वेंट थोड़ी हो जो उन्होंने एहसान किया है। तो ये चीज़ तो आपको अपने मन में रखनी ही नहीं चाहिए। मुझे नहीं पता ये कौन सीख देता है आप लोगों को, और ये ज़्यादातर लोगों के साथ है। जब मैं उनको बोलती हूँ, मेरे पास जब काउंसलिंग के लिए आते हैं लोग, और जब मैं उनको बोलती हूँ कि जाओ अपने पेरेंट्स से एक बार पूछो तो क्या उनको अच्छा लगेगा कि आप अपना मन मारकर कोई काम कर रहे हो सिर्फ इसलिए क्योंकि वो चाहते हैं। तो जब वो उनसे बात करते हैं तो फाइनली वो मेरे पास वापस आकर कहते हैं कि हाँ, मेरे पेरेंट्स पेरेंट्स ने तो ये कहा कि नहीं, हम ये कभी नहीं चाहते कि आप लोगों को हर्ट हो, लेकिन हमें लगता है कि हम आपके लिए अच्छा करें, राइट। तो कोई भी माँ बाप ये नहीं चाहते हैं कि आप उनको अपना मालिक समझो। वो अपनी बातें इसलिए आपसे कहते हैं क्योंकि उनको लगता है आप में आ, वो अनुभव आपको नहीं है जीवन का जैसा कि उनको है। लेकिन अगर आप अपनी बात उनके सामने रखते हैं तो वो बेशक सुनेंगे।
और आप अगर उनको समझाने की कोशिश करेंगे तो समझेंगे भी, ठीक है। तो एक सोच बन जाती है, उसी का असर होता है। वही है ना कि जिस एनर्जी में हम रहते हैं वही हमारे सामने आता है। अब आपके मन में कहीं ना कहीं ये चीज़ है कि सामने वाला आपका विरोध ही करेगा तो वो विरोध करता है, ऑलराइट। या ये जो सोच है कि मैं एहसान तले दबी हुई हूँ या दबा हुआ हूँ, तो फिर सामने वाले की तरफ से वैसा ही फोर्स आपको मिलता है क्योंकि आप उसे अट्रैक्ट करते हो, राइट। सो ये वाली एनर्जी आपके अंदर I feel कि रहती है, या तो आप अटके रहते हो या फाइनली कुछ कहते हो तो आपको गिल्ट महसूस होने लग जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपके लिए guidance, आपके लिए मैसेज universe की तरफ से और खुद आपकी तरफ से ये है कि हर जगह खुद की एक तो सफाई देने की ज़रूरत नहीं है, जो आपके घर वाले हैं उनको छोड़कर आपको किसी की फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, और हर जगह अपनी सफाई देने की ज़रूरत नहीं है कि मेरे जो ड्रीम्स हैं वो आ, सही है, मैं सही हूँ, ये करने की ज़रूरत नहीं है। ओके, नंबर टू, जो भी आपको मिल रहा है उसके लिए ग्रेटिट्यूड फील करते हुए आगे बढ़ने की ज़रूरत ज़रूर है, ऑलराइट। और इस बात का गिल्ट फील ना करें कि मैंने अपने सपनों को चूज किया, मैं अपने सपनों की तरफ बढ़ी या बढ़ा। आप लॉयल रहें अपने पेरेंट्स के लिए, अपने फ्रेंड्स के लिए, अपने सपनों के लिए भी। कोई भी ऐसा काम ना करें जो गलत है, जैसे छिपकर करना गलत है लेकिन बताकर करना गलत नहीं है। अब उसके लिए उनकी क्या प्रतिक्रिया है, वो प्रतिक्रिया उनकी बदली भी जा सकती है जब आप ईमानदार रहकर सारे नियमों को फॉलो करते हुए अपना ड्रीम पूरा करते हो और एक दिन सक्सेसफुल होते हो, तो उनकी जो विचार हैं इसको लेकर वो चेंज भी हो जाएंगे। आपको फाइट नहीं करनी, आपको सिर्फ उनसे ये कहना है कि भाई हमें इतना मौका दे दो, इस इतने दिनों में या इतने महीनों में अगर मैं ये काम नहीं कर पाई या नहीं कर पाया, then जो आपको ठीक लगे वो आप कर लेना, ठीक है। और उतना जो समय आपको मिलता है उसमें अब आपको अपना टैलेंट दिखाना है। आपको लॉयल्टी छोड़ने के लिए नहीं कहा जा रहा, आपको लगाव ना रखने के लिए नहीं कहा जा रहा, लेकिन आपको बीच का रास्ता निकालने के लिए कहा जा रहा है। एक तो जो आप बात कहते हैं उसके लिए आपको गिल्ट फील नहीं करना है क्योंकि आपने अपनी बात रखी है, किसी का असम्मान नहीं किया। और हर जगह हर वक्त आपको खुद को एक्सप्लेन करने की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि इससे आपकी बस एनर्जी जाती है, आपका कोई काम नहीं बनता। ओके, ये guidance है आपके लिए भी। मुझे नहीं पता कितने लोगों को पसंद आएगा, कितने <laughs> कितने लोग क्या रिएक्ट करने वाले हैं, लेकिन यहाँ पर जो कार्ड्स हैं वही मैं आपको समझा रही हूँ। मेरी अपनी कोई यहाँ पर ओपिनियन नहीं है, तो आपको जो ठीक लगता है आप वो कर सकते हैं, ठीक है। आगे आपकी ही मर्जी है, जो आप चाहेंगे वही होगा। लेकिन हाँ, आपसे कहा गया है कि इतना ज़्यादा वेट करना, इतना ज़्यादा खुद को एक्सप्लेन करना और गिल्ट फील करना उन चीज़ों के लिए जो कि ये डिजर्व ही नहीं करती। मतलब गिल्ट फील करना ये तो होना ही नहीं चाहिए, क्योंकि आपने किसी को गाली थोड़ी दी है, आपने अपना पक्ष रखा है। ना ही आपको इतना वेट करना चाहिए, क्योंकि इससे अपॉर्चुनिटीज आपके हाथों से चली जाती हैं, बाद में आप रोते रह जाओगे, है ना। और ना ही खुद को इतना दूसरों को बताना है कि मैं सही हूँ, मैं सही हूँ, मैं सही हूँ। जो आपको सही समझते हैं, आपको जानते हैं, वो आपको सही ही समझेंगे, और जो आपको नहीं समझते हैं उनको समझाने की भी ज़रूरत नहीं है। एक बार कह दिया काफ़ी है। ओके, सो ये है आपकी रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो। अगर आपको ये रीडिंग पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर करें। रेजोनेट किया है तो मुझे बताना ना भूलें। चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much for watching the video. Take care, love you all, bye bye.